टीवी सीरियल अनुपमा में इन दिनों खूब सारा ड्रामा चल रहा है। इस सीरियल में अनुपमा और राही के बीच परेशानियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। शो में अनुपमा किसी भी तरह राही को अपने करीब लाने में लगी हुई है, लेकिन शाह परिवार की चालबाजियों की वजह से दोनों माँ बेटी में दिक्कतें बढ़ती नजर आती है। बीते एपिसोड में दिखाया गया था कि आद्या अनुपमा से Anu Ki Rasoi में 50% की हिस्सेदारी मांग लेती है और अनुपमा हंसते हंसते अपनी बेटी की ये डिमांड पूरी भी कर देती है। अब लेटेस्ट एपिसोड में अनुपमा को आद्या से नया झटका मिलने वाला है। आइए आपको बताते हैं। अनुपमा के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि आद्या को Anu Ki Rasoi की 50% हिस्सेदारी मिलने पर तोशु भड़क जाता है और आद्या का सामान तोड़ देता है, जिसके बाद अनुपमा और राही आकर उसे रोकती हैं। तो तोशु आद्या को टसन दिखाकर चला जाता है और फिर अनुपमा आद्या का सामान पैक करती है, जिसके बाद पाखी को घर में अनुपमा एंट्री देती है, लेकिन इससे पहले पाखी आद्या से माफी भी मांगती है। बदले में आद्या पाखी को तोशु का सारा सामान बाहर फेंकने की शर्त रखती है, तो पाखी ऐसा ही करती है। इसके बाद राही डिनर से पहले नया हंगामा करती है। वह Anu Ki Rasoi के आगे अपना नाम लगाती है और नया बोर्ड बनाती है। यह देखकर शाह परिवार के लोगों के पैरों तले जमीन खिसक जाती है, लेकिन अनुपमा नए बोर्ड की आरती उतारती है। शो में आगे दिखाया जाएगा कि इस मौके पर आद्या अनुपमा से पूरी Anu Ki Rasoi छीन लेने की बात करती है। वह साफ बोलती है कि वह Anu Ki Rasoi से अनुपमा को बाहर करके रहेगी। अगले दिन की शुरुआत के साथ ही आद्या बिजनेस की कमान संभालने आती है। वह रसोई की सभी औरतों से बात करती है और तोशु से अकाउंट्स की फाइल मांगती है। तभी अनुपमा तोशु को सारे सामान की लिस्ट देती है, लेकिन तोशु दुकान बदलने की बात करता है ताकि प्रॉफिट हो सके। तब अनुपमा मना कर देती है तो आध्या आकर प्रॉफिट की बात करती है। तब अनुपमा और आध्या में बहस हो जाती है। अनुपमा साफ बोलती है कि उसके होते हुए क्वालिटी में कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। ये था अब तक का अपडेट। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।